बिस्मिल्लाइ रभाने रही लेक्ट्चर नुबर एट चेक्टर नुबर और सेकेंड यह स्टार्ट करेंगे हमारा लेक्ट्चर नुबर सेवन जो था फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम को डिस्कस किया था हमने और उसके दो प्रॉब्लम्स भी पढ़ दिये रहे हैं उसी को हम आगे कंट्यून करते हैं प्रॉब्लम्स फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम के और भी है वो हम डिस्कस करेंगे तक इससे पहले मैं थोड़ा दुबारा इसको रिक्वीड कर देता हूं तो हमारा लास्ट लेक्ट्चर बाता हां डा को coral प्रॉब्लम्स भाइल उसटम हमने इस डिसकस कहती है कर्फाइल प्रॉब्हस उसक वे क्या मारा मेशक दूनके और फाइल फोसेसिक्सिस्टम में यह उता है कि आप तो नहीं आप डैटाबेस यूख हो रहा है, यह पैला तरीका था फाइल को प्थош सब्समें फाइल फिसस्टम में फाइल से दूसी फाइल के पाश है को ठीय होजिद lending तो डाक शेयर मैं घूव सकता था एक फाइल से दुसी फाइल के पाथ जिससे problem create हूए वो problems हम discuss कर दे है एक problem हमें पढ़ लिया था data redundancy का यह हमने discuss कर दिया था redundancy duplication redundancy duplication redundancy pipe processing system में यह problem आता है यह हमने discuss किया था फिर data inconsistency यह भी problem है यह भी आपने last lecture में discuss किया था कि एक ही entity एक ही object का data मुख्तलित जगों पर बढ़ा हुआ है और वो मुख्तलित है यह है inconsistency यह भी problem है यह दो हमने discuss कर लिये थे next discuss करेंगे from data dependency from data dependency जिए अभी problem है यह प्रॉब्लम है यह मी प्रॉब्लम है program data dependency यह problem है problem discuss हो रहे है 5 process in system के देखें, दो चीज़ें होती है, प्रोडाम्स और डेटा, यह कम्प्यूटर पे कामचालर होते हैं, और यह दो मुस्तलिफ चीज़े, पहले मैं इसको डिस्कस करूँगा, इनका अधार की बताता हूँ, कम्प्यूटर के अंदर जो softwares होते हैं, उनको हम program कहते हैं, और जो चीज़ स्क्रीन के सामने हमें देख रही होती है, वो data है, अब यह दो दो चीज़ें कठे काम करती है, ऐससे जी कह सकते हैं कि जो data होता है, वो front end होता है, मतलब जो सामने हैं, और जो programs होते हैं, वो back end होते हैं, मतलब पीछे होते हैं, मुनदद ही आ रहे होते हैं, programs ही data को चलाते हैं, programs ही data को चलाते हैं, data को run करना है, data के अंदर, data का format चेंज करना है, मतलब data में कोई भी data पे जो बर्टिंग होती है, वो program कर रहा होता है, program also known as software, program back end पे होते हैं, data front end पे होते हैं, मतलब सामने हमें नजर आ रहा होते हैं, अब ये दोनू एक उसे पर depend करते हैं, dependency, depend, इन असाल करते हैं, और ये problem है, dependency, दोनू के दर्मियान dependency, problem है, कैसे, देखें, अगर data में अगर हमें कोई changing करनी, पढ़ भी जाए, तो फिर हमें program में भी changing करनी पड़ेगी, क्योंके program किस पर depend कर रहा है, data में, अगर program में changing करेंगे, तो फिर automatically data में भी changing करनी पड़ेगी, क्योंके data किस पर depend कर रहा है, program में, ये मसला है, if we can any change in data, then we can change in program, and if we can any change in program, then we can change in data, because both are depend to each other, आगे स्वार ये है, कि data में क्या changing हो सकती है, मैंने अभी बताया, data का फार्मिट change कर सकते हैं, ठीक है, data के अंदर जो मुफ्तरे टाइक्स के features हैं, वो change कर सकते हैं, तो data में changing करेंगे, तो program में, automatically में change करनी पड़ेगी, अच्छा, अगर program में changing करते हैं, तो data में changing करनी पड़ेगी, अब सवाल ही है कि program में क्या changing हो सकती है, program क्योंके softwares होते हैं, software के अंदर instructions होते हैं, instruction change करनी पड़ेगी, तो यह एक मसला है कि अगर data में changing करेंगे तो फिर program में changing करनी पड़ेगी, program में changing करेंगे तो फिर data में changing करनी पड़ेगी, क्योंकि यह दोनों एक उसर पर डिपेंड करते हैं यह यह फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम यह चीज थी और यह एक प्रॉप्रम था दोनों का आपस में डिपेंड करना हुआ नेक्स्ट अबाल पास प्रॉप्लम है लैक और फ्लेक्सिबिलिटी कम ही होती है अब फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम इतना अफ्लेक्सीबल नहीं है हमारे लिए अाहां और अच्छा का सकते हैं पुर्सबूर का सकते हैं लचुकदार का सकते हैं असाम यह लाग planning fire processing system हमारे लिए इतना कुछ सपुन्यत नहीं है असन नहीं है flexible नहीं लिए तूल्व क्लेक्वाने क्या मैंने स्टार्ट में लास्ट एक्टर में यह दो कि मुझाई थी कि आई किता है एक कंप्युटर एक फाइल में हों दोसरे डी अट उसी से रिलेट डूसरे कंप्यूटर दोसरे फाइल में है तो हमें क्या करना पड़ेगा अलग अलग कंप्यूटर को यू उसे डazed उडाड उठाना पड़े मिसल्प है अगर ये फाई अपस में कनेक्ट होती ही, तो हम एक ही कंप्यूटर पे बैढ़के मुझतलिफ कंप्यूटर या मुझतलिफ फाई से डेटर उठा ले दें उसी नेट वर्किंग, उसी कनेक्टिविटी के जरी लेगां फाई प्रोसेसिंग सिस्टम में क्नेक्टिविटी नही फाई फाई अपस में नहीं कनेक्ट होती ही, इसलिए हम एक ही कंप्यूटर से बैढ़के, एक ही फाई पे बैढ़के, दूसरी फाई से डेकार दूसरे कंप्यूटर से डेकार नहीं उठा सकते, यह हमारे लिए मजल है, यह हमें फ्लیکसिबल नहीं रहने देता हूं, मैं अब मैं सारा रिकार्ड उठार हमाई कंप्यूटर से स्टुटेंट का, लेकिए प्रोसाइज सारे स्टुटेंट के हो, दूसरे कंप्यूटर दूसी फाइल पर पढ़े हैं, अब मैं यह नहीं कर सकता है कि उसी कंप्यूटर पर बैढ़ के, नेट्रॉरकिंग तो की हुए है, मैं दूसरे computer से data उटा लूँ, file processing system में नहीं, फिर मुझे मजबूरन दूसरे computer दूसरी file पे जाकर address उठाने पड़ेगे, और यह मेरे लिए मसला हो गया, flexible मैं नहीं होगा, यह different data, different location पे पे आपको जाना पड़ेगा, फिट आड़ाना पड़ेगा, तो यह मसला है, यह भी file processing system पे जोगता है, इसी दरा मारे बास, integrity problem ने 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 ने, integrity problem, एक बात यहाद अखनी है, integrity का मतलब, integrity अच्छी चीज़ है, लेकिन integrity file processing system में ने ने, इसका problem है, integrity, accuracy, consistency, reliability, correctness यह integrity होगा है, लेकिन file processing system में यह चीज़े नहीं है, problem है, मतलब AI processing system हमारे लिए correct नहीं है, correctness नहीं देता, reliable नहीं है, consistency नहीं है, correctness नहीं है, मसला है, जैसे मैं आपको example देता हूँ, कि मैं चाहता हूँ कि student के table है, file है, उसमें marks का एक column बनाओ है, marks, आपको marks इंटर करने हैं, और mostly marks, आपको पता है कि हम इंटर करते होते हैं, numeric में, अगर मैं integrity नहीं देता, integrity नहीं है, तो कोई बंदा, कोई भी person, अपनी मर्जी से data इंटर कर रहोगा, कोई numeric में इंटर कर रहोगा marks, तो कोई alphabetic में marks इंटर कर रहोगा, 35, 35, हाँ, वो, alphabeticly, कोई numbers में, यह मैं बंदा होता, अब sequence नहीं बनेगी, अपनी बर्जी से इंटर हो रहा है, कोई number में इंटर कर रहा है, कोई ABC, alphabeticly इंटर कर रहा है, अगर मैं integrity दूँगा, और integrity में मैं यह चीज़, इस चीज़ में rules आ जाए, वो चीज़ correct हो जाती है, जहाँ पर कोई rules नहीं होते है, वहाँ पर correctness ही खतम हो जाती है, तो file processing system तूँगे integrity नहीं देता था, तो वहाँ पर constraints नहीं होते थे, constraints means rule, database के अंदर constraints का मतलब होता है, rules, लेकिन यहाँ पर integrity problem है, rules नहीं होते, तो practice नहीं होती, accuracy नहीं होती, यह मैं आपको देता हूँ, integrity से मुराद, accuracy, consistency, reliability, यह सारी समझने के कूपिया है, अच्छाहिया है, और integrity किस से attain होती है, हासिल होती है, through constraints, और database में constraints का मतलब बता है, rules, मैं जैसे rules लगा देता हूँ, अभी marks इंटर करने नमबर में, यह मैंने rules लगा दिया, अब number में टा हूँ है, 70, number, 80, number, अगर मैं English में type करूँगा, तो नहीं आई है, alpha, daily नहीं आई है, तो यह ती अच्छी होगी, data प्रैक्ट हो जाएगा, कि एक ही sequence में आई है, नमबर में आ रहा हूँ, अगर मैं नहीं rules बनाता है, हर बना, मेरा निमर्स इसे इंटर कर रहा होगा, कोई नमबर में इंटर कर रहा होगा, तो कोई alpha-padex नमबर में, आपना marks इंटर कर रहा होता है, सिक्वेस ही भिगड़ जाएगे, तो वाप्रैक्टरेस करता हम, तो इंटिग्रीटी से कांस्ट्रेंस आखे, इंटिग्रीटी एक्ट, लाइक चैक्ट प्रेंस नहीं डैटा, इंटिग्रीटी ऐसे जैसे डैटा आ रहा हो चेक्टोर आ है, और चैक्टा का मतलब रूल्स, तो वहां पर कोई रिलाइबिलीटी नहीं होती तो फाइल प्रोसेसिंस सिस्टम में इंटीडिटी नहीं है प्रॉब्लम है इंटीडिटी वैसे अची चीज़ है लेकित इसमें नहीं है यह इसका बहुत बड़ा मसला है नेक्स हमारे पास है स्क्यूर्टी प्रोब्लम स्क्यूर्टी का तो आपको पता हुला स्क्यूर्टी मिन प्रोटेक्शन यह इसी फर्सेल में भी हमने डिस्कस की थी प्रिफासद स्क्यूर्टी में प्रोटेक्शन प्रोटेक्शन और प्रोटेक्शन किसकी की जाते है डाते की फाइल प्रोसेसिंसिस्टम में security पॉड्लम मैं रुगम लेका नमे Source File process system में ळाट प्रोटेक्शस नहीं होता is fine processing system में security का मसला है ऑन प्रोथेक्शन किसकी करते हैं देखी किस के हमें करते हैं अनफराइज यूजर अनफराइज यूजर ये जो घया पुतालगा बंदे होते हैं जो जो इदारे से जुड़े वेड़े होते हैं जो जिनको पर्मिशन नहीं होती हां वो आके डेके को चुराएं मोडिफाइओ करें या उसको गया कानूणी तरीगे बड़ा प्रविशन गया लिए तो आना तो राई उजूजर से डाटे की हिफाज़त करना यह स्कूर्टी अब मैं आपको मिसाल देता हूँ यह मिसाल आपकी भूप में भी है देख लेनी है आपने जैसे security के level होते है अब किसी भी आड़य से कि थलेवल कोई हिए उसका का मैं यह कर दो kobisup किया गया है मैंनेजर यह नि कर सकता नाहिं उसको यह इजाजत है को डैटा-इंट्र 59 के कंप्यूटर के कंपूटर पे यह उसके रिकार्ट को छेड़े देखे हलाकि एक इतारे में है फिर भी जाज़त नहीं और ना ही data entry operator को इजाज़त है कि वो manager के computer के को use करें उसके record को देखें उसको इजाज़त नहीं है एक level बुनाए जाता है यह हलाकि एक इतारे में रह रह रहे हैं तो यह security है क्योंकि उसका अपना record है वो अलागे उसको इक responsibility दी गई है दूसे को अपने record एक दूसे के record को चेक नहीं कर सकते बगार एक उसे की इजाज़त के लिए तो यह security है security एक इतारे के लिए बहुत जरूरी होती है इतारे ने जो responsibility दी हुए है हर एक user को वो उसी user के उपर है वो उसी नहीं करनी है यह निए करें अगर दूसरा परसंट को कोई स्कुराब कर देता है यह कुछ उसमें गर्णबर हो जाती है तो वो उससे नहीं पूछा जाएगा उससे जाएगा जिसको responsibility दी जाती है अब वो उसकी मर्सिए है कि वो दूसे परसंट को अपने दारे के इसे पर से इजादा दे यह ना दे तो स्कूर्टी बहुत जरूरी होती है किसी भी सिस्टम के अंदर स्कूर्टी से मतलब प्रोटेक्शन होती है कि दूसरे किसी भी बंदे से अपने डेटर को बचा करपना लेकिन ये अधिये फाइल से सिस्टम के अंदर स्कूर्टी का मसला है मतलब फाइल सिस्टम में डेटर स्कूर्ड नहीं होता तो यह वह आजका टपिक था कि प्रॉब्म ते साहिए कि क्तम हो गया है इस पूरा टप्रिट। दो लेक्टर में ये वह यह कृतु मैंने कर दम कि आदा जो प झाल झाल झाल